हलो मैं सब्सक्राइब कर रहे हूं और सेल्स के अंदर यह चीज और इंपॉर्टेंट हो जाती है तो अगर हम फील्ड में सही तरीके से सही तरहा के प्रोस्पेक्स के साथ अपने टाइम इन्वेस्ट करेंगे तो हम ज्यादा बेटर क्लोजिंग कर सकते हैं और आज मैं आपक के दोरान फील्ड में मिलने वाले हैं तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि यह तीन तरह के प्रोस्पेक्स कोन से हैं तो आपको किनके साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए तो इस वीडियो को लास तक दरूर देखिएगा अलो माई देखिया अनुआ कियरा और मैं एक एक न रंबरन वंन टाइक ओक प्रोस्पेक्स आपको मिलने वाले हैं फील्ड पर उन्हें बोलते हैं हाट प्रोस्पेक्स या सैक्टिव प्रोस्पेक्स यह वह लोग है जो अपके प्रोड।क्सियों सर्विस इस सर्ज कर juvenile इन०। जस्ट इन टाइम आप बिल्कुल सही वक्त पर उनके पास पहुँच गए और यह इमेडियेटली फर्स्ट कॉल में ही आप सब लोज हो जाएंगे यह वही 10 परसेंट लोग होते हैं जब बोला जाता है ना इस सेल्स की जो एवरेज है वो नंबर गेम है 10 परसेंट तो हर किसी का निकलता है तो यह वही 10 परसेंट लोग होते हैं दोज आप प्रॉस्पेक्ट जो सेकिंड नंबर पर आते हैं वह है प्रॉस्पेक्ट यह सबसे बड़ा नंबर होता है यह सो में से 70 परसेंट होते हैं और अगर आपके पास सही सेल्स किल्स नहीं है सही सेल्स ट्रेनिंग नहीं है तो आप इनको close नहीं कर पाएंगे क्योंकि इनको आपके प्रोड़क्ट और सर्विस की जरूरत तो है मगर ये बात इन्हें खुद नहीं बता For example, nobody पॉंटि इन आईफोन Until someone created a demand सबको phone तो चाहिए था, आईफोन किसी को नहीं चाहिए था इन prospects को पहले आपको demand क्लियर करनी पड़ती है और फिर बताना पड़ता है कि इन्हें आपके प्रोड़क्ट की जरूरत है तीसरा जो prospect आते हैं वो आते हैं window shoppers ये लोग सबसे ज़्यादा curious रहने वाले हैं ये आपसे सारे सवाल पूछेंगे मगर ये कभी convert होने वाले नहीं हैं बहुत वार आपने भी किया हुआ घर में बैटे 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 बोर हो रहे होंगे तो दोचर दुकाने घूमाते हैं लेके कुछ नहीं आना बर जब घूम ही आते हैं ये 20% वो prospects हैं आप जितनी अनर्जी लगा दीजिए इन्होंने close नहीं होना तो माइडियर श्रेंग आपको सबसे ज़्यादा time invest करना है hot prospects and passive prospects के साथ window shoppers को अब जितनी जल्दी और जितने बहतर तरीके से स्थमच पाएंगे उतना ज़्यादा time अब अपना field के उपर बचा पाएंगे I hope इस वीडियो ने जुरू आपको help किया है उसको like, comment and share जरूर करेंगे अब मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ तिल देन, stay safe, stay blessed by, take care